अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लर्निंग उर्दू की ग्यारहवीं क्लास में एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आज की क्लास में हमारा चैप्टर है एडजेक्टिव। इंग्लिश में जिसे एडजेक्टिव कहते हैं, हिंदी में उसे ही विशेषण कहते हैं। और आपने एडजेक्टिव के मुतालिक इंग्लिश में और विशेषण के मुतालिक हिंदी में बहुत अच्छी तरीके से सीख रखा होगा और समझ रखा होगा, इसलिए ये कोई बहुत मुश्किल टॉपिक नहीं है। बस जबान के फर्क के साथ चूंकि इस्तिलाहें बदल जाती हैं, टर्मिनोलॉजी बदल जाती है, यहाँ पर जिसको एडजेक्टिव कहते हैं हिंदी में उसी को विशेषण कहने लगते हैं, तो यही चीज उर्दू में भी कुछ और नाम, कुछ बदली हुई सूरत लेकर के आती है। लेकिन ग्रामेटिकली अगर हम देखें तो इनकी जो विशेषता है, इनकी जो खूबियां हैं, उनमें कोई तब्दीली नहीं होती है। इसलिए हमारे लिए इसे समझना कोई मुश्किल नहीं है। हमें बस फोकस इस बात पर करना है कि उर्दू में एडजेक्टिव को क्या कहते हैं और एडजेक्टिव को हम कैसे पहचानेंगे, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास में आप एडजेक्टिव को उर्दू में सीखेंगे। तो देखिए, इसमें सबसे बुनियादी दो चीजें आपको याद रखनी है। पहली चीज ये है कि एक तो वो चीज होती है जिसके बारे में कोई विशेषता बताई जा रही हो, और दूसरी चीज वो होती है जिसके जरिए से कोई विशेषता बताई जा रही हो। यानी एडजेक्टिव का जब भी मामला आएगा वहां दो चीजें पाई जाएंगी। एक तो यह है कोई ऐसा वर्ड होगा जो किसी नाउन के बारे में कोई विशेषता बता रहा होगा, दूसरी चीज वो वर्ड खुद होगा जो उस नाउन की विशेषता के लिए आएगा। तो दो चीजें इसके अंदर हमेशा बहुत जरूरी होती हैं। अब इसमें जो पहली चीज है, यानी जिसको कह सकते हैं आप नाउन जो होता है, और इस नाउन के बारे में हम किसी विशेषता को बताने के लिए कोई लफ्ज लाते हैं तो इस नाउन को क्या कहते हैं? मौसूफ। उर्दू में जिस नाउन की, या आप ऐसे भी कह सकते हैं जिस वर्ड की विशेषता बताई जा रही हो, उसको क्या कहते हैं? मौसूफ। ये अरबी का वर्ड है। मौसूफ का माने होता है वो इंसान, वो शख्स जिसकी कोई सिफत बयान की जा रही हो। ठीक है, तो मौसूफ ये हमेशा नाउन रहता है और ये वो चीज होती है जिसके बारे में कोई वर्ड आकर के विशेषता बता रहा होता है, कोई खूबी बता रहा होता है, पॉजिटिव निगेटिव किसी भी तरीके से वो चीजें हो सकती हैं। तो सबसे पहली चीज मौसूफ, यानी वो नाउन जिसके बारे में कोई विशेषता बताई जाए। अभी एग्जाम्पल से हम आपको समझाएंगे कि मौसूफ कहां है, किस तरीके से हम उसको पहचानेंगे और सिफत क्या है। दूसरी चीज आप इसमें देखिए, सिफत।
ये दूसरा इंपॉर्टेंट वर्ड है, लेकिन आप इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंस इसको देंगे क्योंकि एडजेक्टिव विशेषण का डायरेक्ट रिलेशन सिफत से है। सिफत क्या होती है? सिफत कहते हैं कोई ऐसा वर्ड जिसके जरिए से किसी खूबी को, खामी को, यानी अच्छाई को, बुराई को, या किसी कैफियत को, किसी हालत को बयान किया जाए। यानी ये वर्ड आकर के किसी के बारे में कुछ अच्छा बताएगा या बुरा बताएगा या उसकी सिचुएशन क्या है उसके बारे में बताएगा। बहरहाल ये आकर के उस नाउन के बारे में कोई ना कोई इंफॉर्मेशन देगा आपको। तो ये वर्ड जो इंफॉर्मेशन का काम करता है नाउन के बारे में, इसे क्या कहते हैं? सिफत कहते हैं। ठीक है, अब सिफत के लिए देखिए लफ्ज कौन कौन से यहां एग्जाम्पल्स में इस्तेमाल हुए हैं। यहां पर हमने दो एग्जाम्पल ली हैं। ठीक है, सिंपल सी दो एग्जाम्पल हैं। एक है नीला आसमान, हिंदी में भी लिखा हुआ है नीला आसमान। दूसरी एग्जाम्पल है पीला सूरज, बोलते हैं इस तरीके से हम बहुत इस्तेमाल करते हैं। तो अब देखिए इसमें जो पैटर्न बन रहा है उसमें सबसे पहले नीला आ रहा है, उसी तरीके से यहां पीला आ रहा है, लेकिन आसमान सूरज बाद में आ रहे हैं। मालूम इससे यह हुआ कि उर्दू में जब हम सिफत का इस्तेमाल करते हैं तो सिफत को पहले लाते हैं और उसके जस्ट बाद एक नाउन आता है। ठीक है, यानी जब भी एडजेक्टिव का इस्तेमाल हम उर्दू में देखेंगे तो एडजेक्टिव का कोई लफ्ज आएगा लेकिन उसके बाद कोई नाउन आएगा, क्योंकि तभी हम ये तय कर पाते हैं कि ये वर्ड आकर के उस नाउन की विशेषता बयान कर रहा है। अब देखिए यहां पर एक लफ्ज है नीला आसमान, तो नीला ये जो है ये हो जाएगा adjective, A D J, adjective का शॉर्ट फॉर्म, जिसे उर्दू में क्या कहते हैं? सिफत कहते हैं। आसमान ये नाउन हो जाएगा, ठीक है, नाउन हो जाएगा, और ये नाउन क्या बन जाएगा? मौसूफ। तो यहां पर सिफत, यहां पर मौसूफ। नीला सिफत हो गया, आसमान मौसूफ यानी नाउन हो गया। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल इस तरीके से क्लियर हुई। नीला आसमान यानी आसमान के बारे में हमें इस वर्ड से इंफॉर्मेशन मिली कि आसमान कैसा है, नीला है। ठीक है, अब दूसरे एग्जाम्पल की तरफ आते हैं। यहां है पीला सूरज, वही पैटर्न यहां भी अप्लाई हुआ है। तो ये पीला वर्ड जो है ये एडजेक्टिव हो जाएगा और दूसरा वर्ड जो सूरज है ये नाउन है। ठीक है, ये क्या बन जाएगा? मौसूफ बन जाएगा। तो जहां भी सिफत का इस्तेमाल होता है उर्दू में, उसके साथ साथ मौसूफ के लिए कोई वर्ड भी आता है, और ये जो मौसूफ के लिए वर्ड आता है वो क्या होता है? नाउन होता है। तो हम सिफत को दो चीजों से पहचानेंगे। एक तो ये है कि इसके जरिए से किसी खूबी या खामी का पता चलेगा, अच्छाई या बुराई का पता चलेगा, ठीक है। और दूसरे ये कि ये नाउन से जस्ट पहले आता है। अब हम देखते हैं कि सिफत को हम पहचानेंगे कैसे। किसी अगर हम कोई किताब पढ़ रहे हैं, कोई आर्टिकल पढ़ रहे हैं, उसके अंदर हमको अगर वर्ड फाइंड आउट करना है कि कौन सा वर्ड है जो एडजेक्टिव है, कौन सा नाउन है, कैसे है, तो एडजेक्टिव को हम कैसे पहचानेंगे आसानी से, उसके कुछ रूल्स हम आपको बताते हैं। यहां देखिए आपके सामने एक चार्ट तैयार किया गया है। इस चार्ट को चार खानों में बांटा गया है और इन चार खानों को समझने के बाद में आप सिफत को काफी हद तक समझने लगेंगे। तो देखिए सबसे पहले नंबर से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नंबर पर कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, लंबा, मोटा, कमजोर, पालतू, जंगली, ठीक है। तो देखिए सिफत का एक कॉमन तरीका यह है कि कोई रूल नहीं है, कौन सा वर्ड ऐसा आ जाए जो किसी की विशेषता बताए, किसी की खूबी बताए, ठीक है। इसको हम कहते हैं जनरल, यानी इस खाने को हम जनरल के हिस्से में रखेंगे जिसमें हमको ग्रामर के बेस पर यह नहीं कहा जा सकता कि ये वर्ड एडजेक्टिव है, ठीक है। यानी जाहिरी तौर पर उसको नहीं पहचाना जा सकता जब तक कि उसकी मीनिंग ना पता हो जाए, ठीक है। तो इसमें कुछ चेंजेस होते रहते हैं, ऐसे ऐसे वर्ड आ जाएंगे जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते कि वो एडजेक्टिव बन सकते हैं, ठीक है। तो ये अनकॉमन तरीका होता है, इसलिए इसको हम रखेंगे जनरल के खाने में, ठीक है। अब ये जनरल खाना है, इसमें देखिए लंबा, मोटा, कमजोर, पालतू, जंगली, इन सब के साथ हम एक नाउन लगाते हैं। मिसाल के तौर पर लंबा लड़का, मोटा भालू, कमजोर किसान, पालतू जानवर, जंगली बिल्ली। इस तरीके से जो हम बाद में ला रहे हैं वो नाउन है और ये वर्ड उसकी विशेषता बता रहा है, तो ये जनरल वर्ड हो गए। अब आते हैं दूसरे नंबर पर। यहां क्या है, यहां देख रहे हैं आप लाल, पीला, नीला, जाफरानी, सीमाबी, यानी कलर्स के नाम है। अब आप इनके बारे में ये समझ लीजिए कि कलर्स जितने भी इस्तेमाल होते हैं वो एडजेक्टिव के तौर पर ही इस्तेमाल होते हैं, यानी कलर को डिफाइन करने वाला कोई भी वर्ड हो वो एडजेक्टिव होता है, ठीक है। ये बिल्कुल आप आसानी से समझ सकते हैं। अगर आपको रंगों के नाम याद हैं तो आप कह सकते हैं कि जो भी कलर्स होते हैं ये सारे के सारे एडजेक्टिव होते हैं, कलर्स के नाम हमेशा उर्दू में एडजेक्टिव के तौर पर यानी सिफत के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। यानी लाल गुलाब, ठीक है, पीला फूल, नीला आसमान, जाफरानी कपड़ा, सीमाबी वरक या कलम, ठीक है। जाफरानी क्या होता है? सैफरन जिसे कहते हैं, भगवा कहते हैं, ठीक है। सीमाबी यानी चांदी जैसे वाला, ठीक है। तो ये जितने भी वर्ड आते हैं इनके बाद में कोई नाउन होता है जिसका रंग ये बता रहे होते हैं, ठीक है। यानी सिर्फ लाल कहने से हमें कुछ नहीं मालूम होगा, लाल के साथ जब कोई वर्ड जोड़ेंगे तब मालूम होगा कि ये लाल क्या कहना चाहता है। इसलिए रंग जितने भी होते हैं ये बिला झिझक आप कह सकते हैं क्या है, सिफत है, एडजेक्टिव है। अब आते हैं तीसरे नंबर पर। यहां देखिए कुछ वर्ड लिखे हैं, फिर उनसे मिलते जुलते कुछ वर्ड बनाए गए हैं। इसे कह सकते हैं आप रूट वर्ड, ठीक है। तो रूट वर्ड के सहारे भी हम क्या करते हैं, एडजेक्टिव को फाइंड आउट करते हैं। रूट वर्ड कैसे हम पहचानेंगे? मिसाल के तौर पर कुछ वर्ड बहुत कॉमन है जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं और उनसे मिला करके बहुत से अल्फाज बनाए जाते हैं, लेकिन जितने भी अल्फाज उस वर्ड पर बनेंगे वो सारे के सारे क्या होंगे, एडजेक्टिव होंगे। तो वो रूट आप देखिए जो एडजेक्टिव को डिफाइन करते हैं। इसमें सबसे पहला नंबर है सूरत का। अब ये सूरत का वर्ड जिसके साथ भी लग, जा, लग जाता है उसको एडजेक्टिव बना देता है। जिस, जैसे देखिए खूबसूरत यानी अच्छी सूरत वाला, दूसरा वर्ड बदसूरत, बुरी सूरत वाला, ठीक है। अब खूबसूरत आदमी हो सकता है या बदसूरत आदमी हो सकता है, तो ये दोनों सिचुएशन में ये दोनों वर्ड क्या हो गए, एडजेक्टिव हो गए यानी सिफत हो गए। ये एक रूट वर्ड हुआ। दूसरा वर्ड देखिए कुन, यहां पर पेश लगा है, इसे हिंदी में लिख दिया गया है, ठीक है। अब ये कुन का वर्ड भी जिसके साथ लग करके आता है उसको एडजेक्टिव बना देता है। जैसे तबाह कुन, तबाह कुन मतलब तबाह बर्बाद कर देने वाला, ठीक है। तो तबाह कुन हालात कह सकते हैं आप, तबाह कुन मौसम कह सकते हैं, तबाह कुन आंधी कह सकते हैं, ठीक है। इस तरीके के एग्जाम्पल्स आप बना सकते हैं। इसी तरह दूसरा वर्ड इससे बनता है परेशान कुन, मतलब परेशान करने वाला। अब ये कोई भी चीज हो सकती है, इसके साथ वर्ड जो जुड़ेगा वो चीज इसको डिफाइन करेगी। तीसरा इंपॉर्टेंट रूट वर्ड है नाक, ठीक है। एक नाक तो नोज जो हमारे चेहरे पर है, एक नाक ये जो वर्ड में इस्तेमाल होता है ये नोज के माने में बिल्कुल नहीं है, बल्कि ये कुछ अलग मीनिंग देता है। जैसे इबरत नाक का मतलब होता है इबरत वाला, ठीक है, जिसके अंदर इबरत पाई जाए।
हैरतनाक, जिसके अंदर हैरत मौजूद हो। तो ये इस नाक का, ये नोज वाली नाक से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन उर्दू में ये वर्ड, ये रूट वर्ड जिसके साथ भी आता है उसको क्या करता है, एडजेक्टिव बना देता है। इबरतनाक, हैरतनाक, इस तरीके के और भी बहुत से वर्ड आप फाइंड आउट कर सकते हैं। चौथा रूट वर्ड देखिए, आमेज, बहुत इंपॉर्टेंट रूट वर्ड है। इससे मिलने जुलने वाले भी अल्फाज आपको बहुत मिल जाएंगे, जैसे जिल्लत आमेज। जिल्लत आमेज का मतलब रुसवाई वाला, रुसवाई भरा, ठीक है। कहते हैं बड़ा जिल्लत आमेज रवैया था, मतलब ऐसा रवैया था जिसमें जलील करना चाह रहे थे, वो बहुत ही जिल्लत भरा था। तो ये जितने भी वर्ड बनेंगे आमेज लग करके, वो भी क्या हो जाएंगे, एडजेक्टिव हो जाएंगे। अब ये इतने ही रूट वर्ड तय नहीं है, फिक्स नहीं है, इसमें बहुत से वर्ड हैं। मिसाल के तौर पर एक our word है, ठीक है, आवर का मतलब लाने वाला, जैसे नशा आवर उस दवा को बोलते हैं जो नशा, जिससे जिसके जो है खाने से नशा आता है। ख्वाब आवर, नींद की गोली को ख्वाब आवर बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत से वर्ड आ सकते हैं आपको, जितना ही आप मुताला करेंगे नए नए रूट वर्ड मिलते जाएंगे जिनसे मिल करके नए नए अल्फाज बनेंगे। लेकिन अगर उस रूट वर्ड को आप पकड़ लेंगे और ये देखेंगे कि क्या वो एडजेक्टिव की तरफ जा रहा है, तो उससे बनने वाले जितने भी वर्ड होंगे वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, एडजेक्टिव हो जाएंगे। तो ये तीसरी सिचुएशन हुई एडजेक्टिव को फाइंड आउट करने की। अब आते हैं चौथी सिचुएशन की तरफ। चौथी सिचुएशन में आप देख रहे हैं कुछ एग्जांपल्स लिखी हुई हैं। बहता पानी, झुलसते जंगल, चढ़ता सूरज, मुस्कुराते होंठ, खिलता गुलाब, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे होंगे बहता, झुलसता, पढ़ता, चढ़ता, मुस्कुराता, खिलता, ये वर्ब जैसे लग रहे हैं, लेकिन इसके बाद नाउन आ रहा है। इससे पता ये चला कि वर्ब किस तरीके से एडजेक्टिव का रोल अदा करता है, उसके अंदर क्या चेंजिंग आने से वो एडजेक्टिव बन जाता है, इसी को हम यहां पर फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए वर्ब के साथ में क्या होता है, जब ता लग जाता है सिंगुलर हो या ते लग जाता है प्लूरल हो वर्ब अगर, तो क्या हो जाता है, ता और ते लगने के साथ अगर जस्ट उसके बाद में नाउन आ रहा हो तो ये एडजेक्टिव बन जाता है। तब वो वहां पर वर्ब का काम नहीं करता, वो एडजेक्टिव का काम कर रहा होता है। तो अब यहां पर पहली एग्जांपल देखिए, बहता पानी, यानी कैसा पानी है, ये नाउन कैसा है, बहता है। अब ये बहता इसकी सिफत है, एडजेक्टिव है, यहां पर बहता वर्ब नहीं है। तो यहां पर बहता लाया गया है किसकी मुनासिबत से, पानी की मुनासिबत से। पानी सिंगुलर है तो बहता सिंगुलर। अब प्लूरल अगर इधर आ रहा है जैसे जंगल, ठीक है, अब जंगल वर्ड में यहां पर सिंगुलर आया है, लेकिन इस जंगल से मुराद बहुत से जंगल है, जो बहुत बड़ा इलाका जंगल पे जो वसीत हो, उसके लिए क्या कहते हैं, झुलसते जंगल, यानी कई जंगलों का पूरा मजमा है, ठीक है, पूरी एक वादी है, वो उसमें आग लग गई है अगर, तो हम कहते हैं झुलसते जंगल, ठीक है। तो यहां पर ये प्लूरल के हिसाब से आया गया। इसी तरह देखिए चढ़ता सूरज, सूरज सिंगुलर है तो चढ़ता लाया गया, और अगर प्लूरल अगर हम लाना चाह रहे हैं तो कह सकते हैं चढ़ते लोग, मतलब जीने पर अगर चढ़ रहे हैं या पहाड़ पर चढ़ाई कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं चढ़ते लोग, ठीक, तो वहां प्लूरल आया इसलिए ते हो जाएगा। मुस्कुराते होंठ, अब देखिए होंठ दो हैं ऊपर नीचे, ठीक है, तो उनकी मुनासिबत से यहां पर मुस्कुराता नहीं बल्कि मुस्कुराते लाया गया। अगर मुस्कुराता के साथ लाना चाहे तो जैसे मुस्कुराता चेहरा, तो वहां पर चेहरा सिंगुलर है इसलिए मुस्कुराता उसके हिसाब से आया। खिलता गुलाब, गुलाब सिंगुलर तो खिलता उसके मुनासिबत से सिंगुलर। तो अब इन सब में आप एक चीज देख रहे हैं कि वर्ब आ रहा है, लेकिन वर्ब के आखिर में जो एंडिंग उसकी हो रही है ता या ते से हो रही है, और उसके जस्ट बाद में नाउन आ रहा है। ये आप याद रखिए, उसके जस्ट बाद में नाउन का आना बहुत जरूरी है। अगर नाउन नहीं आएगा तो वो वर्ब कुछ और भी हो सकता है, ठीक है, एडजेक्टिव नहीं बनेगा। अगर उसके जस्ट बाद नाउन आ रहा है तो समझिए वो एडजेक्टिव का काम कर रहा है। तो ये चार इंपॉर्टेंट तरीके हुए जिनके जरिए से आप एडजेक्टिव को उर्दू में फाइंड आउट कर सकते हैं। पहला तरीका आपने देखा अनसर्टेन है, उसमें कोई किसी भी तरीके से वर्ड आ सकते हैं, बस आपको पहचान उसकी ऐसे करनी है कि वो कोई विशेषता बता रहा हो, खूबी बता रहा हो, खामी बता रहा हो, बुराई बता रहा हो, अच्छाई बता रहा हो, कोई भी, लेकिन उससे कोई ना कोई इंफॉर्मेशन मिल रही हो। दूसरा तरीका बहुत कॉमन है, रंगों के नाम देख करके आप फौरन समझ जाइए ये सारे जो वर्ड हैं वो क्या हैं, एडजेक्टिव हैं। तीसरा, रूट वर्ड को आपको पकड़ना है और रूट पर बनने वाले जो भी वर्ड हैं वो क्या हो जाएंगे, एडजेक्टिव हो जाएंगे। अब देखिए रूट के सिलसिले में एक बात आप ये भी समझ लीजिए कि बहुत से रूट वर्ड ऐसे हैं जो नाउन बनाते हैं, ठीक है, बहुत से ऐसे हैं जो कुछ और बनाते हैं। यानी ये जरूरी नहीं है कि रूट वर्ड आकर के हमेशा सबको जो है एडजेक्टिव ही बनाए, बल्कि कुछ रूट वर्ड ऐसे हैं जो खास हैं इसके लिए कि एडजेक्टिव बनाएंगे, कुछ खास हैं उसके लिए कि नाउन बनाएंगे, ठीक है। तो आपको पहचानना होगा कि कौन से वर्ड से एडजेक्टिव बनता है। और चौथा बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि वर्ब के जरिए से हम कैसे एडजेक्टिव बनाते हैं, ठीक है। तो उसका सिंपल सा रूल, ता और ते लगाएंगे वर्ब के साथ में और उसी के अकॉर्डिंग सिंगुलर या प्लूरल नाउन ले आएंगे। तो आपने आज सीखा सिफत और मौसूफ के बारे में। मौसूफ वो नाउन जिसके बारे में कोई सिफत बताई जाए, कोई खूबी बताई जाए, और उस खूबी को बताने के लिए जो वर्ड आता है वो सिफत कहलाता है, जिसे इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं और हिंदी में विशेषण कहते हैं। उम्मीद है आज का सबक आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। इसी तरीके से उर्दू के मुताल्लिक असबाक को जारी रखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। बहुत शुक्रिया।